आप देखिए यह विडियो, माया ट्यूटर पर मुफ्ट कूपन कोड साइट पर बैनर में दिया गया है, अभी पंजी करन करें, फ्री में ओनलाइन क्लास लें हमारे देश में कई प्रतिभाशाली शिक्षन शिक्षक हैं, प्रहिनिया और बेरोजगार बहुत कम दरों पर कक्षाएं लगाकर जीवन यापन करते हैं, लेकिन जब कॉविड आया तो वे क्लास नहीं ले सके, इतने सारे महान शिक्षन एप के आगमन के साथ कई ने अपने छात्रों को खोदिया है, वेब साइट को बड़ी रकम में नहीं बनाया जा सका, लेकिन इस प्रकार के होम ट्यूशन का उप्योग शिक्षक माया ट्यूटर्स डॉट कॉम पर बहुत कम मासिक दर पर कक्षाएं लेने के लिए कर सकते हैं, यदि आप केवल एक बार वीडियो रिकॉर्ड करते हैं और इन कक्षाओं को सूची बढ़ करते हैं, तो आप अगले वर्ष फिर से इन कक्षाओं का उप्योग कर सकते हैं, रोबोटिक्स के लिए कक्षाएं सूची बढ़ होने के बाद बाद में कक्षाएं ल अन्यदूर के छात्रे स्पोर्टल के माध्यम से आपको धून सकते हैं। उन्हें अपना छात्र बनाई और कक्षाई ली। एक और विशेशता यह है कि आपको बहुत सारे च्यूशन छात्र मिलते हैं। इस युग में जहां शिक्षा एक व्यवसाय बन गया है या साबित करक कि शिक्षा केवल एक व्यवसाय नहीं है अपने कोशल को साबित करें। बहतर आए प्राप्त करें। अधिक जानने के लिए यह वीडियो दें। दुनिया भर के शिक्षक और संस्थान ट्यूशन लेने के लिए इस वेब पोर्टल का उप्योग कर सकते हैं। दुनिया एक ओनलाइन क्लास की तरफ बढ़ रही है। फिर आपके छात्र एक ओनलाइन कक्षा में चले जाएंगे। ओनलाइन ट्यूशन क्लास लेने के लिए आपको एक वेब साइट बनानी होगी। यह बहुत महेंगा है। लेकिन सामान्य शिक्षक इस वेब साइट के माध्यम से बहुत ही कम लागत में ट्यूशन ले सकते हैं। प्रोबॉटिक्स क्लास क्या है? प्रोबॉटिक्स कक्षा में एक वेब पोर्टल की मदद से आयोजित की जाने वाली कक्षा में, जो एक बार ली गई त्यूशन कक्षाओं की डिजिटल फाइलों का उप्योग करती हैं। वेब पोर्टल पर डैनिक कक्षाओं के विडियो और नोट्स की सूची बनाएं, इनका उप्योग बाद में बिना कक्षाओं लिए छात्रों को ट्यूशन कक्षाओं देने के लिए किया जा सकता है, शिक्षकों को बाद में ट्यूशन लेने की जरूरत नहीं है, अधिक जान पाथ्यक्रम, कॉलेज पाथ्यक्रम, पश्चिमी संगीत, करनाटक संगीत, संगीत वाध्ययंत्र, नृत्य, खाना बनाना, सिलाई चित्रकारी, पी एस सी, बैंक प्रवेश कोचिंग, भाषा अध्ययन, आप लेखानकन, मनो विज्ञान, दर्शन, यह सब विशय जैसे सभ भी विशयों में कक्षाएं ले सकते हैं, शिक्षक छात्रों से फीस कैसे लेते हैं, फीस सीधे छात्रों से ली जानी चाहिए, इसके लिए शिक्षक के प्रोफाइल पर शुल्क भुगतान करने वाला बैंक खाता और पाइमेंट वॉलेट क्यू आर कोड प्रदर्शित करन किराया लिया जाता है, शिक्षकों से कोई अन्य शुल्क नहीं लिया जाता है, माया पोर्टल के माध्यम से ओनलाइन ट्यूशन सुविधा की दर क्या है? माया बहुत कम मास से किराया लेती है, अधिक जानकारी के लिए मूल्य देखें, क्या मुझे भुगतान करने से पहल पर पढ़ाने में सक्षम नहीं होगा। अगर आप शिक्षक हैं तो यहां शिक्षक के रूप में पंजी करन करें। नियम और शर्तने स्वीकार करें। रजिस्टर पर क्लेक करें। अपने मेल पर जाने के बाद। माया ट्यूटर सक्रियन मेल खोलें। सक्रियल लिंक पर क्लेक करें। मेंबर लॉगिन का चायन करने के बाद। अपना मेल आईडी और पासवर्ट दर्ज करें। और फिर लॉगिन करें। यहां। गूगल के साथ लॉगिन चुने। देमो अब तैयार है। अपनी प्रोफाइल संपादित करें। यह विडियो देखें। अपना पार्थ्यक्रम और मॉड्यूल बनाएं। देमो के बाद माया वेब पोर्टल का उप्योग करने के लिए शिक्षकों के लिए क्या दर है। क्रिप्या यह कीमत देखें। इस पोर्टल पर कितने पार्थ्यक्रम सूची बद किये जा सकते हैं। पार्थ्यक्रम असीमित के रूप में सूची बद किया जा सकता है। इस पोर्टल में कितने चात्रों को जोड़ा जा सकता है। आप असी मिच्छात्रों को जोड सकते हैं। क्या इस पोर्टल में लाइव क्लास लेने की कोई सुविधा है। आप यूट्यूब लाइव विडियो लिंक को सूची बद करके लाइव क्लास ले सकते हैं। अभी रजिस्ट करें और अधेग जानकारी के लिए डेमो आजमाएं। पाठ्यक्रमों को सूची बद करने में मेरी सहायता कौन कर सकता है। एक बार शिक्षक बंजीकृत हो जाने के बाद पाठ्यक्रम की सूची कैसे बनाएं। पीडिएफ कैसे सूची बद करें और लाइव क्लास कैसे लें। इस पर हर जगह विडियो होंगे। आए इन विडियो को देखें और पाठ्यक्रम की सूची बनाएं। मैं एक छात्र हूं। क्या मुझे माया पोर्टल पर शुल्क देना होगा। नहीं। यह छात्रों के लिए सौ प्रतिशत मुफ्त है। छात्र शिक्षक और पाठ्यक्रम पा सकते हैं। लेकिन ट्यूशन फीज सीधे शिक्षकों को देनी होगी। मैं एक शिक्षक और एक छात्र के रूप में पाठ्यक्रम कैसे ढूंड सकता हूं। पाठ्यक्रम का नाम शिक्षन विशय। संस्थान का नाम और स्थान के लिए यहां खोजें। यहां अपना मोबाइल नंबर या मेल आईडी दर्ज करें। स्थान दर्ज करें और खोजें। अब आप चयनित क्षेत्र में शिक्षक पा सकते हैं। यदि आपको इस क्षेत्र में शिक्षक नहीं मिलते, तो अन्य स्थानों के नामों से खोजें। वर्तमान शिक्षकों का वेब पोर्टल खोलें. अब आप इस शिक्षक का संपर्ख पता. WhatsApp नमबर और पाठ्यक्रम की जानकारी देख सकते हैं. यहां आप सीधे शिक्षकों के WhatsApp पर चैट कर सकते हैं. या शिक्षक यहां मेल द्वारा ट्यूशन की जानकारी मांग सकते हैं, लेकिन अगर आप शिक्षक की जानकारी नहीं देख पा रही हैं, तो आपको पंजी करन या लॉगिन करने की आवश्यकता है, एक रजिस्टर क्या है, लॉगिन क्या है, यदि आप इस वेब पोर्टल पर पहली बार जा रहे हैं, तो आपको पंजी करन करना होगा, यदि आप एक छात्र हैं, तो आपको यहां एक छात्र के रूप में पंजी करन करना होगा, मत भूलो, यदि आप एक छात्र हैं, तो केवल पहली बार एक छात्र के रूप में पंजी करन करें, यदि आप एक शिक्षक के रूप में पंजी करन करते हैं तो आप इस पोर्टल पर अध्यान नहीं कर पाएंगे। सबसे पहले, छात्रों को यहां पंजी करन करना होगा। इन सभी फॉर्म को भरें। आपके मेल पर जाने के बाद, माया ट्यूटर एक्टिवेशन मेल खोलें। एक्टिवेट लिंक पर ख्लेक करें। रजिस्टर अब पूरा हो गया है। अब आप अपनी मेल आईडी और पास्वर्ट डाल कर लॉग इन कर सकते हैं। चयान करें। मेंब पहुँज। अपनी मेल आईडी और पास्वर्ट से लॉग इन करें। या गूगल के साथ लॉग इन का चैन करें उन विशयों और शिक्षकों को खोजें जिनकी आपको आवश्यकता है इसके लिए यहां खोजें करने लिए, आजे को a एंटें लॉग बाभार्फ इनकी आवश्यकता है करने लिए खोजें खोजें आवश्यकता है झाल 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 झाल